उत्तर प्रदेश में पांच सीटों पर बीजेपी आगे। जी हां, पांच सीटों पर भारतीय जनता पार्टी फिलहाल आगे चल रही है और सपा गठबंधन फिलहाल एक सीट पर आगे बढ़ती हुई। ये उत्तर प्रदेश से जो रुझान सामने आ रहा है, इसकी जो पहली तस्वीर सामने आ रही है उसके मुताबिक बीजेपी गठबंधन यानी बीजेपी प्लस पांच सीटों पर आगे और एसपी प्लस एक सीट पर आगे। पांच राज्यों में वोटों की गिनती शुरू हो गई है। एक एक करके तमाम राज्यों से रुझान सामने आने शुरू हो गए हैं। इससे पहले हमने आपको पंजाब का बताया, पंजाब में कांग्रेस दो सीटों पर अभी आगे चलती हुई, तो वहीं उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा सबसे महत्वपूर्ण सूबा जहां पर पांच सीटों पर, और देखिए अब ये आंकड़े बदलते हुए बीजेपी प्लस नौ सीटों पर आगे और सपा गठबंधन वहीं अभी फिलहाल एक ही सीट पर आगे बढ़त उसे मिलती हुई दिखाई दे रही है। बीएसपी, कांग्रेस, अन्य तमाम अभी शून्य पर ही, जबकि पंजाब की टैली पर गौर करें तो कांग्रेस अभी दो आगे और ये आंकड़े एक बार फिर से बदलते हुए बीजेपी ग्यारह पर पहुंच चुकी है। उत्तर प्रदेश में बीजेपी गठबंधन ग्यारह सीटों पर आगे तेजी के साथ बढ़ती हुई, जबकि सपा गठबंधन भी एक से तीन पर पहुंच चुका है। इस तरह से ये तेजी के साथ अब आंकड़े बदलने शुरू हो गए हैं और अब ये बदलते भी रहेंगे तमाम राज्यों से आंकड़े। ये देखिए पंजाब की टैली पर गौर करें तो आम आदमी पार्टी दो सीटें फिलहाल आगे अपनी बढ़त बनाती हुई और एस ए डी शिरोमणि अकाली दल भी एक सीट पर। अभी आंकड़ा फिर से बदला और तीन पर आम आदमी पार्टी पंजाब में पहुंच गई है, तीन सीटों पर आगे चल रही है। काउंटिंग शुरू हो गई है और अब तमाम राज्यों से रुझान आने शुरू हो गए। उत्तराखंड पर गौर कर ले तो बीजेपी यहां पांच, कांग्रेस भी पांच सीटों पर आगे। दोनों के बीच इस समय बराबरी का मुकाबला चल रहा है। उत्तराखंड की सत्तर विधानसभा सीटों की मैं बात कर रही हूं जहां पर रुझान आने शुरू हो चुके हैं। और ये टैली देखिए आपके सामने, एक तरफ उत्तर प्रदेश की, एक तरफ उत्तराखंड की, ऊपर है पंजाब की, नीचे गोवा और मणिपुर का क्या कुछ हिसाब है। गोवा में देखिए ना आपको मिल रहा है इस समय, ना बीजेपी को ना कांग्रेस को। गोवा में एक सीट पर बढ़त हासिल होती हुई दिखाई दे रही है अदर्स के खाते में। मणिपुर में अभी फिलहाल सारी टैली शून्य ही है, अभी वहां पर पहला रुझान सामने नहीं आ पाया है। गोवा में चालीस में से एक सीट पर आगे बढ़त अदर्स को। उत्तर प्रदेश में देखिए आंकड़ा तेजी के साथ बदलता हुआ, बीजेपी प्लस बारह पर पहुंच गया है, सपा गठबंधन पांच सीटों पर आगे, यूपी में ग्यारह सीटों पर, जो ग्यारह से अब बारह हो गई है सीटें, यानी कि तेजी के साथ अब ये आंकड़ा बदलता जाएगा। जैसे जैसे एक एक ई वी एम खुलती जाएगी, मतलब पेटियां खुलती जाएंगी, वैसे वैसे आंकड़े तेजी के साथ बदलने शुरू हो जाएंगे। पंजाब में आम आदमी पार्टी तीन सीटों पर आगे, कांग्रेस दो सीटों पर और शिरोमणि अकाली दल भी एक सीट पर आगे दिखाई दे रही है। उत्तराखंड में मुकाबला ऑलमोस्ट बराबरी का भी फिलहाल दोनों बीजेपी और कांग्रेस पांच पांच सीटों पर आगे, रामपुर से आजम खान आगे। इस तरह से पांच राज्यों में आज महामतगणना शुरू हो गई है। रामपुर बेहद हॉट सीट, वी I P seat, सभी की निगाहें टिकी हुई है। यूपी, उत्तराखंड, गोवा, पंजाब, मणिपुर में आज काउंटिंग शुरू हो गई है और ये देखिए रुझान आने भी शुरू हो गए हैं। तेजी के साथ आंकड़े बदलते हुए बीजेपी प्लस चौदह पर पहुंच गया और सपा गठबंधन भी सात पर उत्तर प्रदेश में जा पहुंचा है। उत्तराखंड में वही पांच की पांच, कांग्रेस भी पांच की पांच, बीजेपी भी पांच की पांच। अभी फिलहाल यहां बराबरी का मुकाबला है।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।